क्या हाल चाल है आप लोगों के? Welcome to the class number four of digital marketing course 2024। So, अभी तक हम लोग तीन क्लासेस कर चुके हैं। फर्स्ट में हम लोग ने सिर्फ ओरिएंटेशन करा था। सेकंड क्लास के अंदर हमने social media marketing, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक को समझा था। सेकंड क्लास के अंदर, थर्ड क्लास के अंदर हमने सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन यानी SEO और SEM के बारे में समझा था कि ये क्या होती है। एंड फोर्थ क्लास के अंदर हम लोग समझने वाले हैं probably the most important concept, the most basic, the most fundamental thing of marketing, जिसको बोलते हैं Marketing Funnels. ओके, सो इस चीज के बेसिस पे बहुत सारे बड़े डिसीजंस बनाए जाते हैं एक ऑर्गेनाइजेशन के मार्केटिंग को लेके। और, अ, मैं ये बोल सकता हूँ कि अगर आपने इस Marketing Funnels के फंडे को समझा तो आप एक बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही किकैस, बहुत ही फाड़ू टाइप के डिजिटल मार्केटर बन जाओगे। डजेंट मैटर आप digital marketing की कौन सी फील्ड पिक करते हो कि यार मैं social media मार्केटर बनूंगा, मैं ईमेल मार्केटर बनूंगा, मैं परफॉर्मेंस मार्केटर बनूंगा, मैं ग्रोथ मार्केटर बनूंगा, या मैं कौन सी फील्ड पिक करूंगा, बट आपको ये Marketing Funnels तो अच्छे से पता होना ही चाहिए, तभी उसके अंदर कुछ बड़ा फोड़ पाओगे। सो, आगे बढ़ते हैं। इसके अंदर हम लोग सबसे पहले नेक्स्ट स्लाइड कर लेते हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज, ये मुझे लगता है कि आप में से हो सकता है काफी सारे लोग सिर्फ वीडियो देख रहे हो, वीडियो वन एक्स पे, टू एक्स पे, वन पॉइंट फाइव एक्स पे बस देख रहे हो और देखे जा रहे हो, उससे काम बनेगा नहीं। क्योंकि आपने शायद अगर नोटिस किया हो तो I am not teaching you as a teacher, rather I am teaching you as a बड़े भैया, ठीक है, जिसके अंदर I am not giving you bookish ज्ञान, ठीक है, कि इसकी डेफिनेशन ये होती है, इसकी डेफिनेशन ये होती है, पेपर में आएगा, पाँच मार्क्स में ये लिखना, एक मार्क में ये लिखना, नहीं। I am not giving you any definitions, I am just giving you the true feeling, the true essence of what exactly these things mean. And आपको आने वाले क्लासेस में सिखाएंगे कि ये एग्जैक्टली कैसे कैसे अप्लाई करनी है एंड इससे कैसे कैसे रिजल्ट आएगा from the day one itself. And that is what companies are going to pay you for, और even clients are going to pay you for, ठीक है। So start making notes, because बातें हवा होती हैं। किसी एक मेरे मेंटोर ने कहा था कि बातें हवा होती हैं, कागज पे उतार लो वरना हवा में गुम हो जाएंगी, ठीक है। सो जो जो चीज़ें मैं बोल रहा हूँ ना, वो वीडियो पॉज करके आप उसी टाइम अपने हिसाब से ड्रॉ कर लिया करो या लिख लिया करो। मैंने अगर कोई डायग्राम बनाया, कोई एग्जाम्पल, कोई इलस्ट्रेशन बनाया, मैंने लाइब्रेरी का एग्जाम्पल बनाया, वो अपनी कॉपी में बनाओ। एक कॉपी नहीं, बिल्कुल कोरी की कोरी अच्छी सी कॉपी वगैरह ऐसे कुछ लेके आओ, क्लासमेट टाइप्स कुछ, ठीक है। एंड इसके अंदर प्रॉपर तरीके से नोट्स बनाओ, सो that जब भी आप कल को वो टॉपिक फिर, फिर से रिविजिट करो तो आपको जल्दी जल्दी फटाफट से फोटोग्राफिक मेमोरी से जल्दी से याद आ जाए। तो स्टार्ट मेकिंग नोट्स, उसके बिना ये सब बेकार है।
टाइम वेस्ट मत करो अपना, ठीक है, मत देखो, अगर नोट्स नहीं बना रहे तो मत देखो, क्योंकि आई वांट कि अगर भाई देख रहे हो तो तुम्हें रिजल्ट मिलने चाहिए। That's what I am, uh, hoping for. हज़ार की जगह सौ लोग भी देख रहे हैं, लेकिन ज़्यादा लोगों को रिजल्ट मिल रहा है, तो मैं बोलूँगा भाई सौ लोग देख लो, but get results in your life. So after you start making notes, तो सबसे पहली चीज़ आज हम लोग समझेंगे कि व्हाट इज़ अ फनल। तो आप ही लोगों से मैं एक सवाल पूछता हूँ कि भाई व्हाट इज़ अ फनल, आप लोग फनल से क्या समझते हो? अगर आप में से कोई लोग साइंस के हैं तो उन लोगों को इस चीज़ का आइडिया होगा कि भाई फनल कुछ इस तरीके का दिखता है। साइंस में, आ, हमने एक फनल देखा होता है केमिस्ट्री क्लासेस में, वरना अगर आपने शायद किसी तेली को देखा होगा कि भाई किस तरीके से वो तेल को, या फिर आपने शायद एक दूध वाले भैया को देखा होगा कि वो दूध की जो एक कंटेनर होता है उसके अंदर जब दूध पोर करते हैं तो वो किस तरीके से डालते हैं। सो, वो एक फनल यूज करते हैं जहां पर उनको जब बहुत सारी क्वांटिटी के अंदर कोई एक चीज एक बहुत ही छोटे मुंह से निकालनी होती है तो वो एक फनल का इस्तेमाल करते हैं। इसी तरीके से हमारा बिजनेस भी काम करता है, या कोई भी बिजनेस जिस जो आज की डेट में रन कर रहा है वो इसी तरीके से काम करता है और इसी तरीके से कस्टमर्स लेके आता है, कस्टमर्स को एक्वायर करता है। कस्टमर्स एक्वायर करने का मतलब है कि अपना प्रोडक्ट बेचना और किसी को, नए इंसान को अपना कस्टमर बनाना, उसको बोलते हैं कस्टमर एक्वायर करना, कस्टमर एक्विजिशन, ठीक है। ओके, चलो यार फटाफट से बोर्ड खोल लेते हैं ताकि आप लोग को बढ़िया बढ़िया हैंडराइटिंग के अंदर मैं कुछ कुछ चीज़ें समझाऊं। सच से बताना भाई मेरी हैंडराइटिंग कैसी लगती है, <laughs> झूठ मत बोलना, माता रानी का पाप लगेगा झूठ बोलोगे तो। हम्म, सो इसी तरीके से हमारा फनल होता है। अभी हम लोग बात करते हैं कि अच्छा, एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है रिलेशनशिप का, ठीक है, जिससे आपको जब जिससे मुझे बहुत इजीली समझ में आया था कि भाई कि ये एक्चुअल में फनल्स होते क्या हैं। ओके, हम्म, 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 चल जाओ। ओके ओके, सो एग्जाम्पल ले लेते हैं हम लोग। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं, मान लेते हैं आप एक लड़के हो, ठीक है, और आप ही के एग्जाम्पल, आप ही के कॉलेज के अंदर एक लड़की है, ठीक है। तो अगर मान लो आप इनको अपनी गर्लफ्रेंड बनाना चाहते हो तो आप क्या करोगे? अगर आप जा-, डायरेक्टली जाके बोलोगे कि आप इनको नहीं जानते, आप ये, ये आपको नहीं जानती, आप ये इन्होंने आपको पहले कभी शायद नहीं देखा है, आपने पहली बार ही मिलते देखते ही आपने इनको सीधा बोल दिया कि I love you, be my girlfriend, डा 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 डा, तो क्या ये हाँ करेंगी? मोस्ट ऑफ द केसेस के अंदर आपको ना मिलने वाला है, राइट। बट इनको अगर गर्लफ्रेंड बनाना चाहते हो तो आप क्या करोगे? सबसे पहले जाके शायद इनको बोलोगे कि भाई मेरी फ्रेंड बन जाओ, ठीक है, तो फ्रेंड बनने में क्या है, एक रिस्क कम है, सामने वाले को कमिटमेंट कम करनी पड़ रही है, तो पहले शायद फ्रेंड बन जाएँगी, ठीक है, उसके बाद भाई मेरे और बेटर फ्रेंड बन जाओ या क्लोज फ्रेंड बन जाओ, ठीक है, आप लोग ज़्यादा हैंग आउट करने लग जाओगे, घूमने लग जाओगे, फिरने लग जाओगे, देन प्रॉबेबली शायद एक मौका आएगा, शायद आप कभी डेट पे जाओ प्रॉपर प्रॉपर, एंड देन कभी आप शायद मौका आएगा कि जब आप जाके बोलोगे कि भाई बी माय गर्लफ्रेंड, एंड तब जाके वो आपकी गर्लफ्रेंड बनने के चांसेस क्या हो जाते हैं, ज्यादा हो जाते हैं। सो आप एक चीज समझ रहे हो कि अगर आप एक इंसान को अपना पार्टनर, एक गर्लफ्रेंड ही बनाना चाहते हो, उसके लिए भी आप डायरेक्टली एक अप्रोच नहीं करते, उसके लिए भी आपको ये तामझाम करना पड़ता है। आप पहले एक फ्रेंड बनोगे, उसके बाद आप क्लोज फ्रेंड बनोगे, उसके बाद आप डेट पे लेके जाओगे, उसके बाद जाके कहीं आप उसको गर्लफ्रेंड बनाओगे या फिर बॉयफ्रेंड बनाओगे, समझ जाना एग्जाम्पल। सो एक इंसान के माइंड को कंडीशन करने के लिए आप पहली बारी में जाकर आप सब कुछ नहीं कर सकते, इसके लिए एक प्रोसेस से निकलना पड़ता है। ये भी एक तरीके का फनल है, ये भी एक तरीके का फनल है। मतलब कि आप एक कस्टमर को, आप एक कस्टमर को क्या करते हैं, सबसे पहले दोस्त बनाते हैं या अपने बारे में बताते हैं। जब आप एक लड़की को अपना दोस्त बना रहे हैं तो आप एक्चुअल में कर क्या रहे हैं, आप उनको अवेयरनेस दे रहे हैं, ठीक है, कि भाई कॉलेज में एक लड़का मैं भी हूं, ठीक है, मैं इतना अच्छा हूं, मैं, मेरे में ये क्वालिटीज है, तुम मेरे दोस्त बन सकती हो। जब वो दोस्त बन जाते हैं तब आप उनको कंसिडरेशन स्टेट में लेके आते हो। कंसिडरेशन स्टेट कि भाई आप मुझे कंसिडर कर सकते हो एक डेट पे जाने के लिए। कंसिडरेशन स्टेट से आगे बढ़ने के बाद जब आप डेट पर चले जाते हो तब जाके आप उनको बोलते हो कि भाई आप प्रपोज करते हो कि बी माय गर्लफ्रेंड, यहां पे आप जाके करते हो उनको एक्वायर, एंड इसके बाद जाके वो इंसान आपसे कह लो लॉयल होता है या फिर कह लो वो रिटेन होता है, ठीक है, कि वो इंसान आपकी गर्लफ्रेंड अब है, अब आपको इतने सारे एफर्ट करने की शायद नीड नहीं है, ठीक है। इसी को मार्केटिंग टर्म्स के अंदर समझते हैं कि आज की डेट में एग्जाम्पल ले लेते हैं, इसको थोड़ा और अच्छे से देख लेते हैं। इस फनल को देखो, marketing funnel, awareness, consideration, conversion, loyalty. सबसे पहले हम एक कस्टमर को अवेयर करते हैं, इंफॉर्मेशन देते हैं, उसके सामने प्रकट होते हैं, जाते हैं और अपने बारे में बताते हैं, क्या कर रहे हैं आप वो बताते हैं, क्या ऑफर कर रहे हैं वो बताते हैं, एंड उसी टाइम खरीदने के लिए शायद नहीं बोलते, ठीक है।
सेकेंड चीज के अंदर हम उसको एक कंसिडरेशन स्टेट में लेके आते हैं कि भाई, या फिर इसको इस तरीके से समझ लो कि हमारी कोशिश तो होती है कि भाई हम सारी चीजें एक स्टेप में कर दें, बट कस्टमर अपना अपना टाइम लेता है। सबसे पहले वो अवेयर होता है। एग्जाम्पल सबसे अच्छा पेटीएम, आज से कई साल पहले जब डिमोनेटाइजेशन हुआ था उससे पहले या उसके टाइम के आसपास की बात है, उससे पहले के टाइम के आसपास की बात है, एड्स पेटीएम के आने बहुत शुरू हुए थे कि भाई आप पेट्रोल पंप पे भी खड़े हैं तो आप ऑनलाइन पे कर रहे हैं। उस टाइम पे बहुत ही नया कॉन्सेप्ट था और सारे लोगों को ये था कि यार मतलब ऑनलाइन कौन ही पे करता है, कौन ये ऐप वगैरह के झंझट पालेगा, कौन पे करेगा, किसको पता भाई पेमेंट जाएगी नहीं जाएगी, फ्रॉड हो जाएगा ये वो। स्टार्टिंग में what they were doing was they were awaring us, ठीक है, वो अवेयर कर रहे थे। देन जब हमें लगा बहुत जगहों पर देखा, देखा लोगों को कि भाई इतने सारे लोग जब पे कर रहे हैं, तब हमें क्या लगा कि भाई ठीक है हम भी कंसिडर, हम भी कंसिडर कर सकते हैं कि ठीक है भाई पेटीएम के बारे में सुना तो है, बट मैंने कभी सोचा नहीं कि मैं यार इस्तेमाल करूं, बट ठीक है इतने सारे लोग यूज कर रहे हैं, इतनी सारी दुकानें यूज कर रही हैं, इतनी जगहों पे एक्सेप्ट हो रहा है, इतने फलाने फलाने फायदे हैं, ठीक है हम भी कंसिडर कर सकते हैं। We were into consideration state. And conversion कब हुआ कि भाई जब हमने ऐप इंस्टॉल कर ली, हमने उस पर अपना अकाउंट बना लिया एंड हमने पेमेंट करनी उस ऐप से क्या कर दी, शुरू कर दी। और जैसे जैसे हम पेमेंट करते गए करते गए करते गए करते गए, हमारी आदत क्या बन गई, आदत बन गई एंड हम क्या हो गए, लॉयल हो गए। तो आपने काफी सारे कस्टमर्स ऐसे देखे होंगे, ऐसे काफी सारे दुकानदार देखे होंगे जो पेटीएम के क्यूआर पे पेमेंट लेते हैं, जो पेटीएम के अंदर ही बैंक बना के रखते थे, ठीक है अब तो बैन हो गया, पेटीएम से ही पेमेंट करते हैं, कोई और पेमेंट ऐप यूज नहीं करते। जैसे मैं पर्टिकुलरली गूगल पे कोशिश करता हूँ कि गूगल पे से करूं, बट एक सर्टेन सेट ऑफ यूजर हैं जो सिर्फ पेटीएम ही यूज करते हैं, उनको पेटीएम ज्यादा पसंद है। सो, इसी तरीके से आप नए नए कस्टमर्स को अवेयर करते जाते हो, उनको कंसिडरेशन स्टेट में लाते जाते हो, वो कन्वर्जन यानी वो आपके कस्टमर होते जाते हैं एंड वो लॉयल होते जाते हैं। वो रेगुलर बेसिस पे आपसे परचेज, आपका प्रोडक्ट यूज करना, सर्विस यूज करना करते चले जाते हैं। इसी को बोलते हैं एक मार्केटिंग फनल। और इसी के बेसिस पे डिसाइड होता है कि एक इंसान को किस तरीके की एड दिखानी है और किस समय पे दिखानी है। जब एक ब्रांड बिल्कुल नया होता है, एक प्रोडक्ट बिल्कुल नया होता है, मार्केट को उसकी इंफॉर्मेशन अंडरस्टैंडिंग बिल्कुल नहीं होती, तो शुरुआत में सजेस्टेड यही होता है कि आप ज्यादा से ज्यादा मार्केट के अंदर अवेयरनेस फैलाएं कि भाई ये प्रोडक्ट करता क्या है, प्रोडक्ट के अंदर फायदा क्या है, फलाना फलाना जो भी है, ठीक है। लाइक ये जो वीडियोस भी मैं कर रहा हूं, what is this? This is awareness of my me as a digital marketing teacher, as a digital marketing coach, ठीक है। ये मैं फ्री में क्यों कर रहा हूं? क्योंकि मैं चाहता हूं ज्यादा से ज्यादा लोग देखें कि मैं पढ़ाता कैसा हूं, अब इसके बाद अगर कभी पॉसिबल हुआ मेरे लिए कि मैं लाइव भी लेक्चर्स ले पाऊं तो शायद मैं लॉन्च करूं, और इन्हीं लोगों को जो लोग देख रहे हैं यही लोग फिर कल को रेकमेंड करेंगे, यही लोग पढ़ना चाहेंगे। आप ही में से कोई ना कोई शायद हो सकता है पढ़ना चाहेगा कि यार मुझे लाइव पढ़ना है ताकि मैं लाइव और भी चीज़ों के सवालों के जवाब दे पाऊं, ले पाऊं, जो शायद अभी यूट्यूब पे एक रिकॉर्डेड कोर्स के थ्रू पॉसिबल नहीं है। There is a chance, right? So everything, everything is a marketing funnel. हर चीज के अंदर मार्केटिंग फनल देखने की कोशिश करना। तो ये सिंपल सिंपल आज का ज्ञान, आज का कॉन्सेप्ट, आज का क्लास था, ये यहीं पे समाप्त होता है। This is marketing funnel. आप जाके अब अपने कॉपी पर तरीके से लिखो फनल क्या होता है, मार्केटिंग फनल क्या होता है, एग्जाम्पल पेटीएम का और एक गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का अपने तरीके से बना के लिखना, so that you understand it well. Now अब हमने लास्ट क्लास के अंदर एक एक्टिविटी ली थी जिसके अंदर find three website that are doing good in SEO and SEM and cat food. अब अगर तुमने ये नहीं करी है और तुमने इसका जवाब नहीं लिखा है पिछली वीडियो में, तो मैं आपको बता दूं कि ज्ञान मन में उड़ेलने से या फिर देखते रहने से चीज़ें नहीं आएंगी। आपको जब तक चीज़ें थोड़ी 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 ये छोटी छोटी एक्टिविटीज़ नहीं करना स्टार्ट करोगे तब तक फिर जो मैं आपको मेन एक्टिविटीज़, चैलेंजिंग एक्टिविटीज़ दूंगा तो फिर वो आपको काफ़ी ज़्यादा इंटिमिडेटिंग यानी काफ़ी घबराने वाली चीज़ें लगेंगी, क्योंकि जब आप तक, जब तक आप ये चीज़ें अटेम्प्ट नहीं करोगे। तो जाके आपको करना क्या था, बहुत ही सिंपल था यार, आपको सीधा सीधा कैट फूड्स लिखना था, कैट फूड्स, कैट फूड, ठीक है। सो अब देखो यहां स्पॉन्सर्ड लिखा है, यहां पे जो टॉप के लोग आ रहे हैं, nuzzle hop, super tails, nuzzle hop, nuzzle hoop, nuzzle hoop बहुत आ रहा है देखो, सुपर टेल्स और ये डॉगी डबास, ओके। सो ये जो तीन वेबसाइट जो हैं ये एड्स के अंदर सबसे पहले आ रही हैं, है कि नहीं? ये तीन तरीके की वेबसाइट्स तो सब एड्स के अंदर ये काफी अच्छा कर रहे हैं, यस और नो, यस और नो कर रहे हैं, बिल्कुल कर रहे हैं, ठीक है। ब्लेप वर्ल्ड भी बोल सकते हैं, नजल हुप तो है ही है, नजल हुप तो बहुत ही बढ़िया कर रहा है क्योंकि इनकी एक बारी कैट फूड सर्च किया तो दो तीन चार एड्स तो सिर्फ इन्हीं की इन्हीं की हैं। तो क्या लगता है अगर ये इतने सारे प्रोडक्ट्स हैं, आठ के अंदर से तो तीन चार इनकी ही एड है, तो क्या नहीं लगता कि प्रोबेबिलिटी कि कोई इंसान इनसे बाय करने की कोशिश करेगा ज्यादा है? यही है खेल। अब बात कर लेते हैं ऑर्गेनिक की। अब यहाँ पे, यहाँ पर क्या लिखा है, यहाँ पर जैसे यहाँ स्पॉन्सर्ड लिखा है, यहाँ स्पॉन्सर्ड नहीं लिखा हुआ, तो ये क्या है, ये ऑर्गेनिक है। These are called Google merchant, um, Google shopping listings, organic listings, merchant centre listings. So अब फंडा ये है कि यहाँ पर अमेजॉन है, फ्लिपकार्ट है, मीशो है, बिग बास्केट है, सो ये लोग ऑर्गेनिकली क्या है, बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग है। तो SEO के अंदर इनको बीट करना बहुत मुश्किल होता है। Still Super Tails is there, Super Tails बहुत अच्छा कर रहा है और बाकी ये सारे तो अच्छा कर ही रहे हैं। सो आंसर क्या था, ये सारे लोग ऑर्गेनिक में अच्छा कर रहे हैं, ये सारे लोग इनऑर्गेनिक में यानी एसईएम में अच्छा कर रहे हैं। These are good in SEO, these are good in SEM, खत्म हो जाती है बात। <clears throat> तो कल को जब आपको अगर देखना है कि आपको अपना कैट फूड बेचना है एक कैट फूड बिजनेस के लिए, तो आपको SEO के अंदर देखना है कि आप ये क्या कर रहे होंगे और एसईएम के अंदर देखना है कि भाई ये क्या कर रहे हैं जो टॉप पे आ रहे हैं। हमें भी वही स्ट्रैटेजीज फॉलो करनी है, सिंपल। अब आ जाते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर, जो कि आज की एक्टिविटी है, वो है three ways one can create awareness for cat food. अब आप मुझे बताओ वो तरीके तीन जिनसे कि अगर आप मान लेते हैं कैट फूड बेचते हो, आपकी कैट फूड की वेबसाइट है जिस पर आप कैट फूड बेचते हो, तो आप क्या करोगे जिस तरीके से जिससे आप अवेयरनेस फैला पाओ, ठीक है। इसके ऊपर अच्छे से सोच विचार के कमेंट डालना, जो भी आपको तरीका लगता है। इसके बहुत तरीके हो सकते हैं, सारे नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, but that is it. So that's it for today's video. I hope you liked it, you enjoyed it, and you are taking the action that is required. All the best.